ये आकाशवाणी है। अब आप अतहर सईद से समाचार सुनिए। भारत निर्वाचन आयोग ने जम्मू-कश्मीर में विधानसभा चुनाव में दूसरे चरण के लिए अधिसूचना जारी की है। इसके साथ ही नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई है। नामांकन पत्र भरने की अंतिम तिथि पांच सितंबर है। अगले दिन नामांकन पत्रों की जांच की जाएगी। नौ सितंबर तक उम्मीदवार नाम वापस ले सकते हैं। पच्चीस सितंबर को मतदान होगा। परिणाम चार अक्टूबर को घोषित किए जाएंगे। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह केरल के दो दिवसीय दौरे पर आज तिरुवनंतपुरम पहुंचेंगे। श्री राजनाथ का कल सुबह एक निजी मीडिया सम्मेलन में भाग लेने का कार्यक्रम है। केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री जितिन प्रसाद ने आज नई दिल्ली में डिजिटल अर्थव्यवस्था सम्मेलन को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि भारत स्टार्टअप का महाकुंभ है। पिछले दस वर्षों में इस एक देश में प्रत्येक चालीस मिनट में एक स्टार्टअप की शुरुआत की जाती है। उन्होंने ये भी कहा कि स्टार्टअप के बजट में कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी एआई के लिए दस हजार करोड़ रुपए की राशि स्वीकृत की गई है। वित्त मंत्रालय ने प्रतिभूति अनुबंध विनियमन नियम उन्नीस सौ छप्पन में संशोधन किया है, जिससे सार्वजनिक क्षेत्र की भारतीय कंपनियां प्रतिभूतियों के अंतर्राष्ट्रीय शेयर बाजारों जीआईएफआईएफटीआईएफएससी में सीधे सूचीबद्ध करा सकेंगी। वित्त मंत्रालय के अनुसार नए संशोधन से भारतीय स्टार्टअप कंपनियों को वैश्विक पूंजी जुटाने में मदद मिलेगी। केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन राज्य मंत्री कीर्तिवर्धन सिंह ने आज नई दिल्ली में एसोचैम पर्यावरण और कार्बन सम्मेलन का उद्घाटन किया। सम्मेलन का विषय 2070 तक कार्बन उत्सर्जन का स्तर शून्य करने के तंत्र का विकास है। सम्मेलन को संबोधित करते हुए श्री सिंह ने कहा कि जलवायु और पर्यावरण परिवर्तन अब एक वैश्विक मुद्दा है, लेकिन सरकार देश को इसके प्रभाव से बचाने के लिए कई कदम उठा रही है। सरकार ने संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी को स्वैच्छिक आधार पर उम्मीदवारों की पहचान प्रमाणित करने के लिए आधार आधारित सत्यापन की अनुमति दे दी है। पंजीकरण के समय और परीक्षाओं तथा भर्ती के विभिन्न चरणों के दौरान यह सत्यापन किया जा सकता है। जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा जिले में नियंत्रण रेखा पर घुसपैठ रोधी अभियानों के अंतर्गत दो अलग अलग मुठभेड़ों में तीन आतंकवादी मारे गए। भारतीय सेना की चिनार कोर के अनुसार एक मुठभेड़ माछिल सेक्टर में और दूसरी तंगधार सेक्टर में हुई। राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण एनआईए ने पाकिस्तान की साजिश वाले विशाखापत्तनम जासूसी कांड में बड़ी कार्रवाई करते हुए कल देश भर में विभिन्न ठिकानों पर तलाशी की। एनआईए के अनुसार गुजरात, कर्नाटक, केरल, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, बिहार और हरियाणा में सोलह ठिकानों पर व्यापक तलाशी की गई।
बिहार में बाढ़ की स्थिति गंभीर बनी हुई है। गंगा, गंडक, कोसी और महानदी सहित प्रमुख नदियां कई स्थानों पर खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं। खगड़िया, भागलपुर, कटिहार के कुछ नए क्षेत्र बाढ़ की चपेट में आ गए हैं। नेपाल से निकलने वाली नदियों के जलग्रहण क्षेत्रों में तेज वर्षा के कारण बाढ़ की स्थिति में कोई सुधार नहीं हुआ है। मौसम विभाग ने उत्तरी बिहार के कई भागों में तेज वर्षा की चेतावनी दी है। मौसम विभाग ने सौराष्ट्र और कच्छ में आज मूसलाधार वर्षा होने का पूर्वानुमान व्यक्त किया है। मौसम एजेंसी ने कहा है कि अगले सात दिन के दौरान कोंकण, गोवा, मध्य महाराष्ट्र, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा में तेज वर्षा का अनुमान है। पश्चिम नेपाल में लगातार वर्षा के फलस्वरूप भूस्खलन के कारण संफे बागर मरतंडी रोड पर बाधा उत्पन्न की गई है। इस वर्ष 10 जून से विभिन्न भागों में मानसून की वर्षा के कारण बाढ़ और भूस्खलन जैसी विभिन्न आपदाओं में कुल 210 लोगों की मौत हुई है। आज दोपहर बाद तक बाढ़ के कारण 480 मकान जलमग्न हो गए। बाढ़ में नौ सौ बहत्तर पशुओं की भी मौत हुई है। आज राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जा रहा है। ये दिवस महान हॉकी खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद के जन्मदिन पर 29 अगस्त को हर वर्ष मनाया जाता है। इस अवसर पर युवा कार्यक्रम और खेल मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने सभी नागरिकों को कम से कम एक घंटा खेल को समर्पित करने का आह्वान किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी राष्ट्रीय खेल दिवस पर शुभकामनाएं दी। उन्होंने कहा कि देश हॉकी के खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद को आज श्रद्धा सुमन अर्पित कर रहा है। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।